हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ काफ़ी अच्छे होंगे। अभी हम लोग vigyapan lekhan के ऊपर एक प्रश्न हल करेंगे। प्रश्न है कि फलों का जूस चलाने वाली दुकान के लिए लगभग 25 से 50 शब्दों में एक सुंदर विज्ञापन तैयार कीजिए। तो यहाँ पे ध्यान देने वाली बात क्या है कि जूस चलाने वाली दुकान का नाम नहीं लिखा गया है, तो उसको आपको अपने मन से लिखना है। तो सबसे पहले उत्तर में हम लोग क्या करते हैं, vigyapan lekhan लिखेंगे। याद रखिएगा ये सब आपको पेंसिल से करना है। उसके बाद देखिए vigyapan lekhan में जो दूसरा सबसे इम्पोर्टेंट है वो है कि इसमें एक आयताकार बॉक्स हम लोग बनाते हैं। यहाँ पे मैंने juice centre का नाम लिखा हुआ है, पटेल juice centre. आप अपने मर्जी से नाम लिख सकते हैं क्योंकि नाम क्वेश्चन में नहीं दिया है। फिर इसका जो बायां भाग है ना, उसमें हम लोग स्लोगन लिखते हैं। देखिए पहला स्लोगन कि पटेल जूस जो पीता है सौ साल वो जीता है। उसके बाद इसमें दूसरा स्लोगन है कि बीमारी भूल जाओगे, पटेल जूस जो गले लगाओगे। उसके बाद देखिए जो दूसरा चीज़ है ना vigyapan lekhan का जो सबसे महत्वपूर्ण है वो है कि इसमें चित्र बनाना, क्योंकि चित्र जो है ना विज्ञापन की जान होती है। एक चित्र के द्वारा आप अपने संदेश को कई लोगों तक बड़े आसानी से पहुंचा सकते हैं। तो इसको आपको पेंसिल से ड्रा करना है। देखिए यहाँ पे मैंने क्या लिखा है कि पटेल juice centre, यहाँ पे कुछ डिज़ाइन बना दीजिए आप अपने मन से। यहाँ पे एक मिक्सर ग्राइंडर है, यहाँ पे एक गिलास है, यहाँ पे अलग अलग प्रकार के फल जो है ना लगे हुए हैं, जिससे पता चल रहा है कि एक juice centre है। उसके बाद देखिए फिर से अगर हम लोग इसके बाएं भाग में आएँ तो हम लोगों को विशेषताएं लिखना होता है। जैसे कि इसमें मैंने लिखा है कि ताज़ा फलों का रस, रसायन रहित, स्वास्थ्यवर्धक। फिर इसके बाद दाएं भाग में हम लोग आते हैं तो इस प्रकार के एक आकृति बना दीजिए। इसमें इस प्रकार की चीज़ों को लिखते हैं जो कि ग्राहकों को तेज़ी से आकर्षित करे। जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा है कि हर फल का ताज़ा रस, पटेल जूस है मधुरस। इसके बाद नीचे में देखिए, नीचे में हमको यहाँ पे इस प्रकार के एक आकृति बनाना है और आकृति बनाने के बाद यहाँ पे एक ठो आखिरी स्लोगन लिखना है जो कि काफ़ी गहरा हो, जिसको पढ़ने के बाद जो ग्राहक है ना वो तेज़ी से उस सामान या वो जो सेवा है ना उसकी तरफ आ जाए। जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा है कि हर पार्टी की हम शान है, तंदुरुस्ती की पहचान है। इसके बाद यहाँ पे संपर्क में लिखेंगे। संपर्क में क्या लिखना होता है कि जहाँ पे ये चीज़ मिलेगा वहाँ को लिखना है। याद रखिएगा इसमें कभी आपको वास्तविक नाम या वास्तविक चीज़ों को नहीं लिखना है जो आपका खुद का है। जैसे मोबाइल नंबर वो लिखना है तो उसको आपको डमी लिखना है। तो यहाँ पे संपर्क में देखिए कि पटेल जूस, सतीगढ़ी चौक, रायगढ़, छत्तीसगढ़। तो एक बार इसको ध्यान से देख लीजिए ये विज्ञापन मैंने कैसे तैयार किया हुआ है। तो आशा करता हूँ ये जो vigyapan lekhan है आप लोगों को काफ़ी पसंद आया होगा। Thank you for watching.